हेलो दोस्तों, aanapuranakirasoi में आपका स्वागत है और मैं हूँ आरती। आज मैं आपके साथ अपने veg pulav या फ्राइड राइस की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पतली स्लाइसिस में शिमला मिर्च को काट कर कट करके रख लिया है। यहाँ मैंने गाजर को कट करके रख लिया है। ये टमाटर और ये हमारे पास मटर है। देखिए यहाँ हमारे पास हरी धनिया है, कुछ हरी मिर्ची है और देखिए हमारे आलू फ्राई हो रहे हैं। यहाँ देखिए हमने चावल उबलने के लिए रख दिए, थोड़ा सा नमक डालकर। तो देखिए हम हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। जब ये फ्राई हो जाएँगे तो हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए हम इन्हें हमने इन्हें प्लेट में निकाल लिया है। ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। ये देखिए अब हम इसी तेल में जीरा डालेंगे। तो देखिए हमने जीरा डाल दिया है, एक छोटी चम्मच जीरा डाला है हमने। अब इसमें हम अपने बारीक चॉप किए हुए प्याज डाल देंगे, फिर हरी मिर्च डाल देंगे। ये देखिए हमने हरी मिर्च भी डाल दी है। अब इसे हल्के हाथों से चलाते हुए हम पिंक कलर आने तक इसे भूनेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है हमें इसे, क्योंकि हमारे फ्राइड राइस या veg pulav में बहुत ज़्यादा हुई भुनी प्याज का अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। पिंक कलर की ही प्याज भुनी होनी चाहिए। इसमें अब हम मटर डाल देते हैं अपनी। मटर को भी अच्छे से भून लेते हैं और इतना मटर को भुना है ताकि मटर अच्छे से अंदर तक पक जाए। तो चलिए अब इसमें हम अपनी बाकी सब्जियाँ भी डाल देते हैं जो हमने चॉप करके रखी है। यहाँ देखिए हम गाजर डाल देते हैं, शिमला मिर्च डाल देते हैं। देखिए इन्हें भी हम अच्छे से चला देंगे। अब अच्छे से चला देंगे हल्के हाथों से। गैस को लो टू मीडियम ही रखना है। गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल भी तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो सारी सब्जियाँ हमारी जल जाएँगी। तो ये देखिए हमने पहले भी चावल बना पकाते समय, चावल को बॉईल करते समय उसमें नमक डाला था, इसलिए हम इसमें स्वाद अनुसार ही नमक डालेंगे, हिसाब से ही नमक डालेंगे। तो चलिए हमने इसमें नमक डाल दिया है। अब थोड़ी देर के लिए हम इसे तीन से चार मिनट के लिए इसे ढककर छोड़ देंगे ताकि हमारी सब्जियाँ अंदर तक अच्छे से पक जाएँ। तो यहाँ देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। हम अपनी सब्जियों को खोल कर देखते हैं। तो देखिए हमारी सब्जियाँ अच्छे से पक चुकी हैं, ये अंदर तक सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो यहाँ देखिए, ये देखिए गाजर भी हमारे अच्छे से पक चुकी है, शिमला मिर्च भी और मटर भी अंदर तक पक चुकी है। सारी सब्जियाँ अच्छे से पक चुकी हैं, सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें अपने कटे हुए टमाटर डाल देते हैं। टमाटर डालकर अच्छे से चलाते हुए इसे भी भून लेंगे, टमाटर को भी। अब चलिए इसमें हम सारे अपने सूखे मसाले डाल देते हैं। देखिए कितने अच्छे से हमारी सब्जियाँ सारी पक चुकी हैं।
तो देखिए, इसमें हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है। जैसी भी आप हल्दी खाना चाहें, उसी तरह आप हल्दी डाल सकते हैं। जो कम खाना चाहता हो कम, जो ज़्यादा खाना चाहता हो ज़्यादा, और मीडियम जो खाता हो मीडियम। देखिए, लाल मिर्ची डाल देते हैं। तो देखिए, धनिया पाउडर डाल दिया अब हमने। अब इसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ चुटकी घर पर कूट कूट के जो मैंने बनाया है गरम मसाला, घर का बनाया हुआ है गरम मसाला, वो डाल दिया मैंने एक से डेढ़ चुटकी। अब सारे मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे, जिससे ये हमारी सारी सब्जियों पर लग जाए, अच्छे से कोट हो जाए। तो देखिए इस तरह से हल्के हाथों से घुमाते हुए, ताकि हमारी सब्जियाँ टूटे फूटे ना, क्योंकि ये पुलाव में या फ्राइड राइस में बहुत अच्छी दिखाई देती हैं। तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे एक पैकेट मैगी मसाला, जिससे हमारे फ्राइड राइस या veg पुलाव का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। पूरा पैकेट हम इसमें डाल देंगे। देखिए इसे डाल के अब हम एक मिनट अच्छे से सारे मसालों को भून लेंगे, हल्के हाथों से चलाते हुए। देखिए इस तरह से हल्के हाथों से चलाते हुए भून लेंगे। इसके बाद हमारे चावलों का सारा पानी भी स्टेन हो चुका है। ये देखिए हमारे चावल तैयार हैं एकदम। देखिए कितने खिले खिले बने हुए हैं, एक एक चावल अलग अलग हैं। और यहाँ देखिए उससे पहले हम अपने आलूओं को भी डाल लेते हैं अपनी सारी सब्जियों में, और इसे भी एक बार अच्छे से चला देते हैं ताकि आलूओं में भी हमारे सारे मसाले अच्छे से लग जाएं। तो देखिए हल्के हाथों से ही चलाना है इस तरह से। तो देखिए आलू हमने डाल दिए, उसमें सारे मसाले लग चुके हैं। अब देखिए हमने अपने सारे चावल डाल दिए इसके अंदर, और हल्के हाथों से ही चलाते हुए सारे चावलों पर हमने हमें अपने मसाले लगा लेने हैं। हल्के हाथों से चलाते हुए चावल और सब्जियों को अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए इस तरह से मिलाते हुए हल्के हाथों से सारे चावलों पे मसालों को हमें कोट कर लेना है। तो देखिए अभी से कितने अच्छे दिख रहे हैं हमारे फ्राइड राइस या veg पुलाव। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए अभी थोड़ी देर और लगेगी इन्हें बनने में, और देखिए कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। अब हमें इस, हमें इस पर सिर्फ हरी धनिया डालनी है। ये देखिए हमने हरी धनिया डाल दी है। कितने अच्छे दिख रहे हैं हमारे फ्राइड राइस है veg पुलाव। मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं, बनते ही मुंह में पानी आने लगा है। और चावल तो चीज़ ही ऐसी है, कि ये सभी को बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, जिसमें से फ्राइड राइस और veg pulav सभी को बहुत अच्छे लगते हैं। और अभी तो सर्दियां हैं तो आप अपने घर में बनाइए और गर्मा गर्म खाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपके veg pulav या फ्राइड राइस कैसे बने हैं। तो देखिए यहाँ मेरे पुलाव कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखने में और खाने में भी उतने ही टेस्टी हैं। ये देखिए अच्छे से हमें घुमा के इसे अच्छे से चलाना है ताकि सारे मसाले हमारे चावलों में लग जाएं। देखिए तो देखिए दोस्तों कितने अच्छे हमारे फ्राइड राइस या veg pulav बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, खाने में बहुत ही यम्मी है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना।